तो समझ यह मंडी, जो किसान से प्यास खरीदता है, मिस्री माडम को ले लीजिए, यह है ट्रेडर यानि की होलसेलर, जो मंडी से प्यास खरीदता है, आप करिश्मा माडम, आप है डीटेलर जो होलसेलर से प्यास खरीदता है, और मान के चलिए कि मैं हूँ कस्टमर, तो यह जो प्याज है ये बीस रुपे केलो के हिसाब से मार्केट में बिखता था, जो आम आदमी के लिए अफोर्डेबल था, आदमी खरीद था, आदमी खाता जा, ये ही बीस रुपे केलो का प्याज आज मार्केट में बिख रहा है सो रुपे किलो के हिसाब से, जो बिल्कुल भी अफोडेबल नहीं है और आम आदमी की सोच से कोसो दूर है हां संतु यही केस है